चलो फाइनली कंटेंट मिला, वरना आप लोग तो जाकर के कमेंट सेक्शन पे सजेशन भी नहीं देते कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। सो फाइनली मुझे एक टॉपिक मिला है। तो भाई सभी चीजों से बोर होकर के, उकता करके मेरे दिमाग में आया कि कुछ देखे, और मेरे यूट्यूब सजेशन में आया shark tank India. अब ये मैं सोच रहा था कि इसको मैं काफी टाइम से सुन रहा हूं, पर जानबूझ करके क्लिक नहीं कर रहा हूं, और मुझे सोनी टीवी से अब कोई उम्मीद रही नहीं है। मैं एक ही चीज को बार बार बोलूं और एक ही चीज को बार बार रोस्ट करता रहूं, ये भी अच्छा नहीं लग रहा था। सो हिम्मत करके सोचा कि चलो देख ही लेते हैं, और देखने के बाद मेरे दिमाग में पहला सवाल आया, इतना अच्छा कंटेंट इंडिया के पास में कैसे आया है? और गूगल पे जाते ही पता चल गया कि ये भाई एक यूएसए का शो है जो कि सेम नाम से वहां पे टेलीकास्ट होता है, अब उसी का इंडियन वर्जन आया है। अब इसको जब मैं देखने बैठा तो बहुत बुरी आदत है मेरी कि वीडियो चलते चलते मैं बीच में कमेंट सेक्शन जाके चेक करता हूं, और वहां पे जाके पता चला कि भाई इसके बहुत सारे मीम्स बन रहे हैं। और जब तक ये मैं कमेंट चेक कर रहा था उस वक्त तक मैं आधा एपिसोड देख चुका था, और जिसको देखने के बाद समझ में आ गया कि किसके बारे में और क्यों कहा जा रहा है। So there is no doubt वहां पे कुछ मेरे ही जैसे लोग हैं जिनके दिमाग में सबकॉन्शियसली ये फिट हो चुका है कि भाई इंडिया में अगर कोई भी शो आएगा उसको घटिया नीच ही बोलेंगे और सबका सब बकवास ही होगा। अब सोच रहे होगे कि मैं खुद को कैसे बुरा बोल सकता हूं? नहीं, जब मुझे रियलाइज होता है तो मैं एक्सेप्ट कर लेता हूं कि हाँ मैं इस जगह पे गलत हूं। सो ऑनेस्टली मेरा क्या ओपिनियन है इस शो को लेकर के और इस शो के जजेस को लेकर के। सबसे पहली बात, जिस फेस को मैं ढंग से जानता नहीं था, जिस फेस को मैंने सिर्फ पिक्चर में देखा था, उस फेस को मैं जीता जागता एक शो में एज एन इन्वेस्टर देख पा रहा था। मैं बात कर रहा हूं अनुपम मित्तल की। अब इनके बारे में मेरा इंटरेस्ट इतना क्यों है, क्योंकि मेरी जॉब एक टाइम पे शादी डॉट कॉम पे थी और मैं वहां पे एज एन एग्जीक्यूटिव काम कर रहा था। और इनकी जब स्टोरी मैंने सुनी थी कि किस तरह से इन्होंने शादी डॉट कॉम को एक छोटा सा स्टार्टअप से लेकर के आज मेन स्ट्रीम में ले आए हैं, और जब भी शादी की बात आती है तो बहुत सारे मैट्रिमोनियल वेबसाइट के साथ साथ इनका भी नाम टॉप पे आता है। सो, मित्तल साहब की पर्सनालिटी जो है इस शो के अंदर में वो काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है और सामने वाले को जज करने का तरीका जो है सिर्फ फिगर से नहीं इमोशन से भी करते हैं। वहीं पे अगर बात की जाए अश्नीर ग्रोवर की, तो भाई इनका बहुत ज्यादा मेम बन चुका है। इस बारे में भी मुझे कुछ भी नहीं पता था। इस शो को जब देखने बैठा और उसके रिलेटेड जब वीडियोज आने लगे तो मैं शॉक्ड हो गया कि इस शो को लोग जो है क्रिटिसाइज कर रहे हैं और इसके ऊपर में ये कह रहे हैं कि ये एक बकवास सा शो है, ये एक नौटंकी है। माना कि Sony Entertainment हर शो में जो है अपना इमोशन का तड़का मार के लार्ज स्केल पे एक ड्रामा दिखाते हैं, जिसको देखने के बाद हमारा दिल और आंख दोनों रो पड़ता है और हम सीधा वोटिंग मशीन पे जाकर के वोट करना शुरू कर देते हैं। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, ऑनेस्टली स्पीकिंग। इस बार जो दिखाया गया है ना बॉस, इसके आधे एपिसोड के बाद में ही मुझे ये रियलाइज हुआ कि भाई काश मेरे समय पे जब मेरे दिमाग में वो खुराफाती आइडियाज आ रहे थे काश कोई ऐसा मेंटोर होता। भले से इस शो के अंदर में कोई किसी को पैसा दे या ना दे, इन्वेस्टर बने या ना बने, लेकिन एक बहुत मेजर सी चीज है जो कि मेंटोरशिप कहते हैं, और उस चीज को जानने के लिए तो भाई आपको ये शो देखना बनता ही बनता है। आपको याद ही होगा जब आपने शुरुआती समय में कोई भी एक प्लान, कोई भी एक बिजनेस प्लान लेकर के अपने फैमिली मेंबर के सामने जाते हैं तो वहां पे फूफा जी नहीं तो चाचा जी अपना दिमाग लेकर बैठ जाते हैं कि बेटा इतना भी आसान नहीं है, और इसी तरह का कैरेक्टर लेकर के अश्नीर ग्रोवर जो है सामने आते हैं। लेकिन इनके अंदर में सिर्फ वो एटीट्यूड नहीं होता है कि भाई तुमसे नहीं होगा, ये फैक्ट्स एंड फिगर्स पे जाते हैं और ये ये जानना चाहते हैं कि अभी तक आपने कितना कमाया है, आगे चल के आपकी प्लानिंग क्या है, आप अपने बिजनेस को किस लेवल पे देखना चाहते हो और उसके लिए आप कितना अमाउंट की डिमांड कर रहे हो, और इस चीज के ऊपर में वो सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड हाँ या ना में जवाब देते हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं होता। अब इसको अगर आप कहोगे कि वो ईगोइस्टिक है तो एक बिजनेसमैन अपना जो एटीट्यूड दिखाता है वो एटीट्यूड नहीं, वो उसके फिगर्स होते हैं, वो एक कैलकुलेशन पे चलता है और उस कैलकुलेशन के हिसाब से वो हाँ या ना में जवाब देता है। और कोई भी बिजनेसमैन उसका पहला धर्म पैसा होता है कि वो जो पैसा लगाएगा उस पैसे पे वो कितना रिटर्न पाएगा और पाएगा भी या नहीं। वहीं पे अगर बात की जाए इस तरह के एक रेड ड्रेस में बैठी लेडी की जो बात बात पे कहती है I am out, ठीक है ये उसी कंटेंट से पूरा हूबहू अपना लाइन भी कॉपी कर चुके हैं, लेकिन इनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना वो मेरे लिए तो बहुत ही ज्यादा ऑब्जेक्शनेबल है, क्योंकि भाई आप जिस चीज को नहीं जानते इसका मतलब ये नहीं कि वो चीज फेल हो जाएगा। और ये मैडम इसी बात पे कह देती है कि I am out. इनके इस लाइन के ऊपर में आप भले से मीम बना सकते हो, लेकिन आप जितना भी क्रिटिसाइज कर लो, काफी समय के बाद और काफी समय छोड़ दो, लगभग 10-15 साल के बाद में कोई एक ऐसा शो आया है जिसको देख करके आप कुछ सीख सकते हो। आप इस शो को देखने के बाद ये सीखोगे कि आप जो प्लान कर रहे हो उस प्लान के अंदर में कितनी रियलिटी है और कितने आपके ड्रीम्स है। एक चीज मुझे अच्छा लगा, जो वो भाई आइसक्रीम बेचने आया था गोपाल 56, उसने कहा था कि मैं कैलिफोर्निया तक जाना चाहता हूं, और उसके जवाब में जो इन्वेस्टर ने कहा था कि आप पहले अपने एरिया से बाहर जब निकलोगे और जब तक आप एयरपोर्ट पहुंचोगे उसके बीच में दो और जोन आएंगे, तो उस जोन के लिए आपने क्या किया है, क्या उस जोन तक आपकी आइसक्रीम नहीं पहुंचनी चाहिए, और आपने जो भी प्रोडक्ट्स बताए हैं उसके जो भी इंग्रेडिएंट्स बताए हैं, क्या उसके अंदर में जो भी चीजें डाली गई है वो टेस्टेड है, क्या वो लोगों पे प्रयोग किया गया है, क्या उसके रिजल्ट्स आए हैं। And the best part of the criticism of that product कि भाई आपका ये प्रोडक्ट आप जितना सोच रहे हो कि आप इतना कमा लोगे, उस हिसाब से पूरे हिंदुस्तान को, पूरी एक कंट्री को तीनों टाइम ये आइसक्रीम खाना पड़ेगा। So that was a interesting point. और ऐसे ही ना जाने कितने सारे पॉइंट्स अलग अलग बिजनेस आइडियाज जब लेकर के आते हैं तो वो लोग सामने से क्रिएट करते हैं। हाँ, आपको इसमें तीन तरह के इन्वेस्टर मिलेंगे।
सबसे पहला जो स्ट्रेट फॉरवर्ड मुंह पे कह देते हैं सॉरी ये चीज वर्क नहीं करेगा। दूसरे आते हैं हमारे मित्तल साहब, जो कि भाई इमोशनली भी रहते हैं, अपना दिमाग और दिल दोनों लगाते हैं, लेकिन साथ ही साथ पैसे का हिसाब थोड़ा रखते तो हैं। वहीं पे एक लेडी है जिनका भाई एक ही चीज रहता है कि जो चीज मैं नहीं जानती उस चीज के बारे में मैं ज्यादा कुछ कह नहीं सकती, so I am out. So overall अगर बात की जाए तो shark इंडिया में जो भी चीजें दिखाई जा रही है उन चीजों को देखने के बाद ना जाने कितने सारे यंगस्टर, कितने सारे ऐसे आफ्टर फोर्टीज, फिफ्टीज एंड सिक्सटीज के लोग होंगे जो अपना एक बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि किसी ने कुछ किया और वो फेल हो गया तो आप भी फेल हो जाओगे। और इसको देखने के बाद मैं तो बहुत ज्यादा इंस्पायरिंग फील कर रहा हूँ। By the way in short thirty seconds के अंदर में मैं अपना एक आइडिया बताना चाहूंगा जो कि मैं सोचता था कि कभी करूंगा, लेकिन आज तक वो औकात नहीं हुई है। मैंने अपने दोस्तों के साथ में शेयर किया था और जब मैं किसी कंपनी में था तो अपने एम्प्लॉइज के साथ में शेयर किया था। एक टाइम के लिए हम लोग कुछ ऐसा शुरू करते हैं कि हफ्ते में एक दिन जिस दिन हमें छुट्टी होता है हम सिर्फ तीन से चार घंटे के लिए सड़कों पे निकलेंगे, जो गरीब लोग रेहड़ी लगाते हैं उनसे कुछ सामान खरीद लेंगे और उसका वीडियो बना करके यूट्यूब चैनल पर डालेंगे, जिसका मोटिव ये नहीं होगा कि हम शो ऑफ कर रहे हैं कि हमने देखो ये किया है। इसका मोटिव ये होगा कि हमने किया है, आप भी अगर कर सकते हो तो करो। साथ ही साथ कुछ बच्चों को जो भाई सड़कों में घूमते हैं उनको थोड़ा बहुत पढ़ाना लिखाना शुरू करते हैं, क्योंकि उस वक्त मैं एक रियल एस्टेट में काम कर रहा था और बहुत सारे घरे ऐसे ही खाली पड़ी रहती थी। तो मैंने सोचा था कि फ्री कोचिंग क्लासेस शुरू करेंगे और उन बच्चों को उन लोगों से जोड़ेंगे जिनके बच्चे नहीं हैं और साथ ही साथ जिनको बच्चे की जरूरत है, ताकि बड़े होने के बाद जब ये कमाने लगे तो भाई एक दूसरे की हेल्प हो जाएगी। तो ये एक चीज लेकर के चला था और वो देखा जाए तो प्योर नॉन प्रॉफिटेबल था, लेकिन सिर्फ मोटिव इतना था कि जो चरसी लोग घूमते हैं, जो लोग बाहर जाकर के पॉकेट मारते हैं, चोरी चकारी मर्डर तक पहुंच जाते हैं, उनको उस रास्ते में ना जाने दे और उनको उठा करके एजुकेशन सिस्टम पे लाए। साथ ही साथ जो लोग बाहर जाकर के रेहड़ी लगाते हैं थोड़े पैसे के लिए, उनको थोड़ी बहुत हेल्प कर पाए। ये एक तरह से नॉन प्रॉफिटेबल चीज था, पर उस वक्त में कोई ये नहीं समझाने वाला था कि आप जो करना चाहते हो उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, उसको चलाने के लिए किस तरह से फंड रेज कर सकते हो। I think thirty second से ज्यादा हो गया। सो ये था कुछ मेरा छोटा सा स्टार्टअप जो कि भाई अपनी औकात के हिसाब से 300 से 500 रुपए निकालना था, चार पांच दोस्त लेकर के हर हफ्ते निकलते और इसी से स्टार्ट करते। लेकिन आज मेरे पास दो अलग अलग चैनल है, एक the mr zero show, एक the mr zero review, और दोनों पे जो है एक तरह का रिएक्शन चैनल ही है, एक जो है मूवीज के ऊपर में है और एक जो है रियलिटी शोज के ऊपर में है। सो आपको क्या लगता है, आप इस चीज के ऊपर में कुछ कर सकते हो या नहीं, कमेंट सेक्शन पे जाकर के बताओ। रही बात इस शो की, तो भाई क्रिटिसाइज करना बंद करो, एक अच्छी चीज आई है उसको अप्रिशिएट करो ताकि उसको देखा देखी कुछ और अच्छी चीजें आए जो कि हमारे देश के लिए भी काम आए। So that's it from my side. What's your take, please do comment. Channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो, वीडियो को एंड तक देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।